हेलो दोस्तों स्वागत था आप सब कारवंदू क्लासेज में मेरा नाम है मनीश सिंग अफिदे और आज से हम एक नया सेरी सुरू करने जा रहे हैं जिसमें हम टॉप 500 करेंट अफियर्स को MCQ के फॉर्मेट में डिस्कस करेंगे जहां से आपको आगामी 67th VPSC and CDPO में most of the questions आने वाले हैं आप इस वीडियो के एक एक सेकेंड से लाभ उठाने वाले हैं इसलिए बिल्कुल भी कहीं भी escape ना करें सो आज का पहला question है इन विच स्टेट MSME Technology Center बिल भी सेट अप इन सिंधो दुर्ग आप्शने करनाटका आप्शन भी महाराष्ट्र तमिलनादू या मध्यपर्देश and the right answer is option B कि महाराष्ट्र नेक्स्ट कोस्ट्ट विच एरपोर्ट इंडिया इस सेट तो गेट इस स्टाटस ऑफ पावर पॉजिटिव एरपोर्ट ऑफ इंडिया इन मार्च 2022 गोवा कोचिन कैंपे गोड़ा इंटरनेशनल एरपोर्ट कैंपे गोड़ा बैंगलोर में है and option D सूरत इ कोचिन इंटरनेशनल एरपोर्ट क्शंट इसे अोप्शिन पाया जाता है इसे हम जीमनी आईलेंड के नाम से भी जानते हैं फोटो से एक क्लियर है यह यह ब्लाक सी आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दू मैंने एक उक्रें और रसीया विबाद पर इनके जो conflict चल रहा इसके उपर एक बहुत ही डिटेल्ड वीडियो बनाया है जिसमें मैंने रश्या और उक्रेन इन दोनों के सारे भगॉलिक features and इनके border sea ocean river सारी चीजें discuss की हैं आप इस वीडियो को जरूर देखें must है आपके आगामी exams के लिए the next question is who has become the highest run scorer in 2020 cricket option ए विराट कोहली सुरेश रहना कैन विलियमस रोहित सर्मा and यह obvious है the right answer is Rohit सर्मा option D next question is operation Ganga is a special evacuation mission launched by the government of India to bring back Indian nationals from which country Russia Afghanistan Belarus Ukraine विवाज चल रहा है रश्या और Ukraine के बीच में और हमारे जो बच्चे थे medical students थे वह Ukraine में फसे बढ़े थे और इसलिए इसका right answer होगा option D Ukraine the dressing museum named Nikarshan Southern has been inaugurated in which city of India option A Chennai Visakhapatnam C Kochi D Panji and the right answer is option B Visakhapatnam में next question is about Sadiya Tariq Sadiya Tariq was in news for winning a gold medal for India in which event so the right answer is option C Wushu Wushu को हम Kung Fu के नाम से भी जानते हैं शादिया Tariq 15 साल की एक गर्ल है जो बिलॉंग करती हैं जमू एंड कास्मीर से और यह championship वुशू championship रश्या में और्गेनाइज किया गया था next question is who is the winner of the 2022 Mexican Open Tennis Tournament option A Novak Djokovic, option B Stefano Sitsipas, option C Daniel Medvedev, option D Rafael Nadal and the right answer is option D Rafael Nadal next question is the Vhasa Sangam mobile app has been released by the Ministry of Education in how many scheduled Indian language so the right answer is option C 22 भासाओं में और आपको बता दूँ scheduled Indian language जो है इंडियन Constitution के scheduled 8 में mentioned है next question is in which year was the प्रधान मंत्री भारतिय जनौस धी परियोजना वास लांच्ट option A 2006, 2012, 2010, 2008 and the right answer is option D 2008 में लांच किया गया था जिसमें Congress UPA की सरकार थी और इसको उसमें जब लांच किया था इसे बोला जाता था जनौस धी स्कीम और इसे लांच किया था Department of Pharmaceuticals ने 2014 में इसे review किया गया and उसमें पाया गया कि टोटल जो देश में जनौस धी स्टोर्स खुले थे वह केबल 80 थे और आज हम जब 2022 में देखते हैं तो टोटल जनौस धी अस्टोर्स की संख्या जो है बढ़के लगबग 8,675 हो गया है डॉक्टर जीतेंदर सिंग लॉंच द इंटरनेशनल मॉंसून प्रोजेक्ट ऑफिस एर दा इंडियन इंस्टिट ऑफ ट्रॉपिकल मेट्रोलोजी वेर इस इस इंस्टिट लोकेट हैं अभी हाल में इंटरनेशनल मॉंसून प्रोजेक्ट ऑफिस को इनाग्रेट किया गया था टुंटियेथ फैब को टुंटियेथ फैब नेशनल साइंस्टे के दिन नेक्स कोस्टिन इस मिनिस्ट्री आफ विमें चाइल्ड देवलोप्मेंट विल लॉंच दा बाक्ट्ट स्कूल केंपेंट इन पार्टनर्सिबित विच और्गेनाजेशन युनिसेफ डबलु एचो निपी आयोग या फिर व्ल्ड वैंक और राइट एंसरी ऑप्शने यूनिसेफ और यह जो बैक्ट्टु स्कूल कैंपेंट है इसमें जो कोबिट लॉकडाउन के दौरानों कई सारे लड़कियां जो थी वह स्कूल से बाहर निकल चुकी थी वह बापस स्कूल लॉट के जाएं इसका प्रयास क्या जा रहा है और यह बेटी बचाओ बेटी परहाओ जो यूजना थी हमारी उसी के अंदर लॉंच किया गया है इंडिया इंडिया फर्स्ट एंबुलेंस पर स्ट्रीट अनिमल फिम लॉंच्ट इन विच्टी जैपूर चंडिगर बैंगलूरु या चन्नाई और राइट आंसर आपसंधी चन्नाई लिए इंडिया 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 ने वी गंडेट ऑपरेशनल देमोंस्ट्रेशन अट विच्टि ऑपने पूने विच कंट्री है स्टॉप नाइट फ्रैंक्स दवेल्ख रिपोर्ट 2022 लिस्ट फोर दो मोस्त नंबर आफ बिलिनेयर्स पॉपलेशन ग्लोबली ऑप्चन ए युनाटेड स्टेट्स रॉश्या ऑस्ट्रेलिया चाइना तो ऑप्चन ए इस दर राइट एंसर युनाटेड स्ट इस प्रॉफेसर दीपक धार भारत से बिलॉंग करते हैं इनको भी बॉल्ड मैं मेल दिया गया है तो यह कौन से भारतीय है जिनको यह मेडल दिया गया है यह एक फिजिसिस्ट है जो आयाई-सर से हैं Next question is the WHO has declared March 3rd as the World Hearing Day. What is the theme of World Hearing Day in 2022? Option A, Hearing Care for All, Check Your Hearing, Hearing for Life, Don't Let Hearing Loss Limit You. D, To Hear for Life, Listen with Care. And the correct option is Option D. Next question is which country topped in the 2022 International Intellectual Property Index? Option A, Sweden, Germany, United States या United Kingdom? And the right answer is Option C, United States और इंडिया में, इंडिया का जो रैंक है इस इंडेक्स में वह है 40th. The next question is exercise dharma guardian 2022 is a military training exercise of India with which country? Option USA, Japan, Sri Lanka या फिर नेपाल? So right answer होगा इसका जापान. जापान के साथ यह हमारा military exercise है और इस साल यह organized किया गया था बेलग अभी करनाटका में. The next question is what is the revised compensations to the kind of hit and run victims in case of death? A, रुपीश 2 लाक, 75,000, 50 लाक या रुपीश 1 लाक? And the right answer is Option A, रुपीश 2 लाक. Earlier जो compensation दिया जाता था वह 25,000 था और अब इसे बढ़ा कर 2 लाक रुपे कर दिया गया है. The next question is who will be the first women to lead SEBI in 2022? Rita Reddy, Chanda Kocchar, Sikha Sharma या Madhavi Puri Booch? And the right answer is Option D, Madhavi Puri Booch. Millennium Challenge Corporation is an initiative of which country? Sri Lanka, USA, Russia या Iran? The right answer is USA. Millennium Challenge Corporation के तर्थ, USA उन देशों की development में help करता है, जो गड़ीव हैं या फिर list developed countries है, economically बहुत जादा डवलाप नहीं है. The next question is what is the rank of India in the sustainable development report 2021 list? And the right answer is option B, 120th. India का rank है और Finland, इसमें पहला position रखता है. The next question is which of the following ministry and Google have announced to train 100 Indian startups under the AppScale Academy program? Ministry of Electronics and Information Technology, Ministry of Education, Ministry of Women and Child Development, या फिर, Ministry of Tribal Sneh. And the right answer is option A, Ministry of Electronics and Information Technology. The next question is the Ministry of Women and Child Development has launched इस्त्री मनुरक्षा प्रोजेक्ट in collaboration with which organization to improve the mental health of the women population across the country? Option A, RV Trust, Neptune Foundation, ISA Foundation या निमहन्स and the right answer is निमहन्स. इस प्रोजेक्ट के तहट One Stop Center पे काम करने वाले जो स्टाफ हैं, उनको psychological और mental health care की training दी जाएगी, जिससे वह help कर सेकें, उन औरतों की, उन विमन की, जिन्होंने violence को face किया है. और यह था आज का अंतिन सवाल, और मिलते हम अपने अगले lecture में, तब तब के लिए, जै हिंद, जै भाज़ाएगे.